हलो स्टूदेंस दिस इस तनुष्री सो तोड़ी विल स्टार्ट एनादर पार्ट अपक्सराइज 26 सो लेट्स स्टार्ट Q6.8 choose the like and unlike decimal fractions from the following pairs तो देखो यहापे pairs दिया हुआ है इसमें से like और unlike decimal fractions हमें लिखनी है तो देखो like decimal fractions, two decimal fractions are called like if they have equal number of decimal places तो देखो two decimal fractions को हम like decimal fractions कब बोलेंगे? जब point के बाद places जो है बो सेम रहेगा तब बो हो जाएगा like decimal fractions means equal number of decimal places ठीक है? अभी देखो unlike decimal fractions two decimal fractions are called unlike if they have unequal number of decimal places तो देखो two decimal fractions कब unlike decimal fractions होगा? जब point के बाद जो places है वो unequal रहेगा तब बो हो जाएगा unlike decimal fractions means unequal number of decimal places होगा तब बो हो जाएगा unlike decimal fractions ठीक है? अभी देखो first 12.6 और 7.5 तो यहाँ पे देखो one place है ठीक है? means यहाँ पे equal number of decimal places है तो यह हो जाएगा like decimal fractions ठीक है? decimal fractions अभी next देखो 4.67 और 0.79 तो यहाँ पे point के बाद two places है ठीक है? तो यहाँ पे equal number of decimal places है तो यह भी हो जाएगा unlike decimal places decimal fractions ठीक है? अभी देखो 67.123 और यहाँ पे 923.0123 तो यहाँ पे देखो places unequal है ठीक है? पॉइंट के बाद तो यहाँ पे unequal number of decimal places है तो यह हो जाएगा unlike decimal fractions अभी नेक्स्ट देखो 116.234 और 17.004 तो यह भी हो जाएगा like decimal fractions question number 9 convert the following pairs of unlike decimal fractions into pairs of like decimal fractions तो देखो यहाँ पे unlike decimal fractions दिया हुआ है इसे हमें like decimal fractions में convert करनी है तो देखो first 3.4 और 8.23 तो यहाँ पे height number of decimal places है 2 ठीक है तो हमें point के बाद 2 places तक digit बनानी है तो देखो 3.4 को हम लिख सकते हैं 3.40 ठीक है हम 0 ले देंगे ठीक है अभी 8.23 यह सेम ही रहेगा तो 8.23 हो जाएगा ठीक है यह हो जाएगा like decimal fractions अभी next देखो 4.04 और यहाँ पे हो जाएगा 4.40 ठीक है अभी next देखो 70.100 ठीक है highest number 3 है तो हम 3 places तक कर लेंगे तो और अभी यहाँ पे हो जाएगा 3.45.123 ठीक है अभी next देखो 300.001 और 91.010 question number 10 fill in the blanks with greater than, less than or equal तो देखो यहाँ पे greater than, less than or equal लिक ना है तो देखो first 0.1-0.01 तो देखो first हम like decimal fractions में convert कर लेंगे तो हमें easy होगा तो देखो 0.1 को हम लिख सकेंगे 0.10 ठीक है और 0.01 तो कौन सा बरा है 0.10 ठीक है यह बरा है और यह छोटा है तो यह हो जाएगा greater than ठीक है अभी देखो next 2.32 और 1.99 तो यह बरा है ठीक है तो यह हो जाएगा greater than अभी देखो 16.123 और 16.12300 तो अगर हम 16.12300 करते तो यह और यह equal हो जाएगा ठीक है तो यह हो जाएगा equal अभी देखो next 252.9111 और 252.099 ठीक है तो हम देखो यहाँ पे 252.9111 और 252.099 और एक 0 देदेंगे तो देखो कौन सा बरा है यह बरा है ठीक है तो यह हो जाएगा greater than अभी देखो 13.99 डेश 14 तो देखो 14 को हम लिख सकते हैं 14.00 ठीक है तो यह बरा हो रहा है तो यहाँ पे हो जाएगा less than ठीक है अभी देखो 8.431 और 8.413 तो यह बरा है तो यहाँ पे हो जाएगा greater than ठीक है Question number 11 Write in ascending order तो देखो ascending order means हमें पता है smallest to greatest ठीक है अभी देखो यहाँ पे decimal fractions दिया हुआ है अभी इससे हमें ascending order में लिखना है ठीक है तो देखो first यहाँ पे देखो highest decimal places 4 है ठीक है तो हम first इससे हम like decimal fractions में convert करेंगे तो देखो 2.0100 हो जाएगा ठीक है 4 digit तक हमें करनी है 2.0010 फिर 2.0030 और 2.0004 ठीक है अभी देखो smallest decimal fraction कौन सा है यह है 2.0004 तो first होगा 2.0004 ठीक है अभी इससे बरा कौन सा नंबर है 2.0010 तो हो जाएगा 2.001 ठीक है इससे बरा कौन सा है 2.0030 तो हो जाएगा 2.003 अभी इससे बरा है है 2.0100 तो हो जाएगा 2.01 ठीक है अभी नेक्स्ट देखो यहाँ पे देखो हाइस नमबर अब डेस्मल प्लेसेश 3 है तो 3 डिजित तक हमें बनानी है तो 345.050 34.080 345.009 और 123.123 ठीक है अभी देखो smallest कौन सा है 345 यह नहीं है यह है 334.080 यह smallest है तो 34.08 तो यह हो जाएगा 34.08 फिर इससे बराद देखो 123.123 तो यह हो जाएगा अभी इससे बराद हो जाएगा देखो 345.009 यह है ठीक है तो 345.009 फिर इससे बराद है 345.050 तो यह हो जाएगा 345.05 ठीक है कौशे नमिर 12 राइट इन डिसेंडिंग ओर्डर डिसेंडिंग ओर्डर मींस ग्रेटेस्ट तू स्मॉलेस्ट greatest to smallest ठीक है अभी देखो ये like decimal fractions में है अभी greatest decimal fractions होगा 64.43 ठीक है इससे छोटा हो जाएगा 46.43 greater than अभी इससे छोटा हो जाएगा 26.37 और इससे छोटा 26.12 ठीक है अभी नेक्स्ट देखो इससे हम फिर्स like decimal fractions में लिखेंगे 310310.800 फिर 31.080 31.880 और 310.008 ठीक है अभी सबसे बरा है ये तो हो जाएगा 310.8 greater than फिर इससे छोटा हो जाएगा देखो 31.88 फिर इससे छोटा 31.08 question number 13 express the following decimal fractions as fractional numbers तो देखो यहाँ पर decimal fractions दिया हुआ है इससे हमें fractional numbers में convert करनी है तो first देखो 0.1 ठीक है तो first हम लिख लेंगे 0.1 अभी नीचे देखो point के लिए 1 आ जाएगा ठीक है और point के बाद चितना digit होगा उतना 0 हो जाएगा तो एक digit है तो एक 0 हो जाएगा तो उपर point उठ जाएगा ठीक है और number के पहले 0 की कोई value नहीं होता है तो यह हम cut देंगे ठीक है तो हो जाएगा answer 1 upon 10 अभी next देखो 0.23 अभी point के लिए 1 आ जाएगा और point के बाद right sign में 2 digit है तो हो जाएगा 2 0 ठीक है तो point उठ जाएगा 0 कार्ट देंगे हम तो हो जाएगा answer 23 upon 100 अभी next देखो 0.357 अभी point के लिए 1 आएगा और 3 digit है तो 3 zeros हो जाएगा ठीक है point उठ जाएगा 0 कार्ट देंगे तो 357 अपन 1000 ठीक है अभी next देखो 5.4567 और नीचे हो जाएगा point के लिए 1 और देखो 4 digit है 1 2 3 4 तो 4 zeros हो जाएगा अभी point उठ जाएगा ठीक है तो हो जाएगा 54567 अपन 10,000 ठीक है अभी next देखो 12.05 अभी नीचे point के लिए 1 आएगा अभी 2 zeros आएगा point उठ जाएगा तो हो जाएगा 1205 और नीचे हो जाएगा 100 question number 14, write the following fractional numbers as decimal fractions तो देखो यहाँ पर fractional numbers दिया हुआ है इसे हमें decimal fractions में लिखना है तो first देखो 9 upon 10 तो यहाँ पर देखो 10 है तो जितना 0 रहेगा तो उपर numerator में उतना digit के पहले point हो जाएगा तो यहाँ पर 1 0 है तो उपर 9 है तो एक digit के पहले point हो जाएगा तो 0.9 हो जाएगा तो जीरो पॉइंट नाइन हो जाएगा तीक है अभी next देखो 11 upon 100 तो यहाँ पर देखो 2 zeros है तो उपर हो जाएगा देखो 1 1 दो डीजित के पहले point हो जाएगा तीक है और point के पहले हम एक 0 ले लेंगे अभी देखो next 17 upon 1000 तो यहाँ पर देखो 1 7 अभी 3 zeros है तो 1 2 3 एक 0 हम ले लेंगे इसके पहले point हो जाएगा तो 3 digit के पहले point हो जाएगा अभी देखो उपर 3 1 है तीक है अभी 1 2 3 4 4 डीजित के पहले point हो जाएगा तो 1 2 अभी 2 0 हम ले लेंगे इसके पहले point हो जाएगा तीक है अभी देखो यह mixed fraction में है इससे हमें improper fraction में first लेकर आना है तो 3 into 100 300 plus 19 319 upon 100 अभी हम point में लेकर आएगे तो देखो 2 0 है तो उपर 2 डीजित के पहले point हो जाएगा तो हो जाएगा 3.19 तो यह था part 2 अप exercise 26 हम next वीडियो में exercise 27 स्टार्ट करेंगे करेंगे करेंगे